18 का abhajya gunankhandan क्या होगा? अपने उत्तर को अभाज्य संख्याओं के गुणनफल जैसे दो गुणे तीन या केवल एक अभाज्य संख्या जैसे सत्रह के रूप में व्यक्त करें। तो मैं आपको फिर से एक बार बता देती हूँ कि अभाज्य संख्याएँ क्या होती हैं पहले तो। तो अभाज्य संख्याएँ वे संख्याएँ होती हैं जिनके सिर्फ और सिर्फ दो गुणनखंड होते हैं और वे दो गुणनखंड, पहली तो वो संख्या खुद होती है और दूसरा उसका गुणनखंड एक होता है। अगर इन दोनों के अलावा किसी और संख्या का कोई और गुणनखंड है तो वो संख्या अभाज्य नहीं होगी। तो चलिए 18 का abhajya gunankhandan करने के लिए मैं अपनी कलम ले लेती हूँ और 18 को हम किन संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिख सकते हैं। तो 18 दो से पूरी तरह विभाजित होता है। 18 को मैं दो गुणे नौ लिख सकती हूँ। तो अगर हम दो को देखें तो दो के सिर्फ दो ही गुणनखंड हैं, एक तो दो स्वयं है और दूसरा गुणनखंड इसका एक है। तो दो एक अभाज्य संख्या है, इसे हम और अधिक नहीं तोड़ सकते। नौ की बात करते हैं तो हमें पता है कि नौ बराबर होता है तीन गुणा तीन के। तो अब हमारे पास है तीन, और अगर हम तीन की बात करें तो तीन सिर्फ तीन से ही विभाजित होता है पूरी तरीके से, या तो फिर एक से। इसका मतलब है कि तीन भी एक अभाज्य संख्या है। तो इसका मतलब है कि हमने 18 का abhajya gunankhandan कर लिया है। यहाँ से दो, तीन और ये वाला तीन, ये तीनों ही अभाज्य संख्याएँ हैं। तो 18 बराबर है दो गुणा तीन गुणा तीन के, और ये तीनों ही इसके अभाज्य गुणनखंड हैं। दो तिया छह और छह तिया अट्ठारह होता है। तो चलिए अब यहाँ अपना उत्तर लिखते हैं। ये होगा दो गुणा तीन गुणा तीन के बराबर। इसकी जांच करेंगे। 21 का abhajya gunankhandan क्या होगा? तो 21 का abhajya gunankhandan करने के लिए हम फिर से इसके गुणनखंड को लिखना शुरू करते हैं। 21 को मैं लिख सकती हूँ तीन गुणा सात। तो तीन के सिर्फ दो गुणनखंड होते हैं, एक तो तीन और दूसरा एक, और इसी तरीके से सात भी एक और सात के अलावा किसी और संख्या से विभाजित नहीं होता पूरी तरीके से। तो तीन और सात ये दोनों ही अभाज्य गुणनखंड हैं 21 के। 21 बराबर होता है तीन गुणे सात के, और यही हमारा उत्तर है। यहाँ पर इस बक्से में मैं तीन गुणा सात लिखूंगी और इसकी जांच करेंगे। अगला प्रश्न हल करते हैं। तिहत्तर का abhajya gunankhandan क्या होगा? तो तिहत्तर की अगर हम बात करें तो तिहत्तर दो से विभाजित नहीं हो सकता पूरी तरीके से, ये तीन से भी विभाजित नहीं होता है, पाँच से भी नहीं, सात से भी नहीं, और ग्यारह से भी मैं इसे विभाजित नहीं कर सकती। तेरह के पहाड़े में भी तिहत्तर नहीं आता, सत्रह में भी नहीं आता, उन्नीस में भी नहीं आता। मुझे ऐसा लग रहा है कि तिहत्तर एक अभाज्य संख्या स्वयं है, इसलिए मैं इसे किसी और अभाज्य गुणनखंडन के रूप में नहीं लिख सकती हूँ। तो चलिए इसकी जांच करते हैं। मैं यहाँ पे बस तिहत्तर लिखूंगी क्योंकि ये स्वयं एक अभाज्य संख्या है।
जी हाँ, ये बिल्कुल ठीक है और तिहत्तर एक अभाज्य संख्या है। अगला प्रश्न हल करेंगे और ये आखिरी होगा हमारा। तो हमें पता लगाना है कि इक्यासी के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे। तो इक्यासी हम लोग जानते हैं, पता नहीं जब भी मैं इक्यासी देखती हूँ तो मेरे मन में आता है नौ नवा इक्यासी, यानी कि इक्यासी नौ गुणे नौ से पूरी तरह विभाजित होता है। और नौ ये हम जानते हैं कि इसे हम तीन गुणा तीन लिख सकते हैं और इस वाले नौ को भी मैं तीन गुणा तीन लिख दूंगी। और तीन एक अभाज्य संख्या है क्योंकि ये सिर्फ तीन से और एक से विभाजित होती है। तो इक्यासी ये बराबर होता है तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन के। और यहाँ पर अपने इस बक्से में हम यही चीज लिखेंगे। इक्यासी के अभाज्य गुणनखंड होंगे तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन। इसकी जांच करते हैं और हमने सभी प्रश्नों को ठीक ठीक हल कर लिया है।